Hello everyone, welcome back to my channel Tanu Arts Vlog. देखिए आज के इस वीडियो में मैं आपको बहुत ही सुंदर, बहुत ही लेटेस्ट सा डिज़ाइन बताऊंगी। ये आप जेंट्स स्वेटर में भी डाल सकते हैं, ladies sweater, cardigan, baby sweater, jacket, आप किसी भी प्रोजेक्ट में डाल सकते हैं। बहुत ही अच्छा लगेगा ये डिज़ाइन। देखिए कितना प्यारा ये डिज़ाइन है, बहुत ही ब्यूटीफुल सा डिज़ाइन है आपका। देखिए इसका उल्टा साइड देखिए कैसा है और इसका सीधा फ्रंट साइड देखिए कैसा है। कितना सुंदर लग रहा है ये डिज़ाइन। आज मैं आपको यही डिज़ाइन सिखाने वाली हूँ कि आप कैसे बनाएंगे खुद से ये डिज़ाइन। मैं आपको बता दूं, अगर आप मेरी इस चैनल पे नए हैं तो मैं आपके लिए ऐसे ही लेटेस्ट डिज़ाइंस के वीडियो पर डे लेकर आती हूँ। अगर आप अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए मेरे इस चैनल को तो अभी सब्सक्राइब कीजिए और सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन के बेल को भी प्रेस कीजिए ताकि आपको ताकि आपको हर एक डिज़ाइन की वीडियो सबसे पहले मिले। चलिए मैं आपको सिखाती हूँ ये डिज़ाइन कि आप कैसे बनाएंगे ये डिज़ाइन। ये आपका सिक्स रॉ का डिज़ाइन है, आपको सिक्स रॉ में बनेगा ये डिज़ाइन आपका। चलिए मैं आपको ये बनाकर बताती हूँ, आपको ये डिज़ाइन बनाकर बताती हूँ। देखिए मैं एज स्टिच कर चुकी हूँ, अब मैं आपको बनाकर बताऊंगी कि ये कैसे बनेगा ये डिज़ाइन। ये आपका सिक्स रॉ का डिज़ाइन है। ये आपका फर्स्ट रॉ, देखिए फर्स्ट रॉ में आपको कैसे बनाना है। दो फंदे, देखिए दो फंदों को आप उल्टा बना लीजिए इस तरीके से और ऊन को पीछे कीजिए। एक फंदे आपको सीधे बनाना है, फिर दो फंदे उल्टा, देखिए आपको यही सेम रिपीट करते जाना है। दो फंदे उल्टे, एक फंदे सीधे, दो फंदे उल्टे और एक फंदे सीधे। आपका ये रॉ ऐसे ही कंप्लीट होगा। अच्छे से देखिए तो आप समझ पाएंगे। देखिए ये आपका लास्ट फंदा, देखिए दो उल्टे हो बीनी हूँ मैं, आपका ये लास्ट सीधा वाला पे आया, लेकिन आपको लास्ट सिंगल है इसलिए आपको ये भी उल्टा ही बनाना है। चलिए अब मैं आपको पीछे से, आपका ये सेकेंड रो है, ये पीछे से है। देखिए आपको फर्स्ट फंदे स्लिप करना है। ये आपका पीछे का है, पीछे साइड से, बैक साइड से है। देखिए आपको टोटल उल्टा बीन लेना है। देखिए इस तरीके से आप टोटल फंदे उल्टा बीन लीजिए। देखिए इस तरीके से आपको उल्टा बनाना है पीछे के रॉ में। देखिए आपका सेकेंड रॉ ख़त्म हो गया। आपका अब थर्ड रॉ आगे से, देखिए आपको दो फंदे उल्टा बीनना है और फिर आपको एक फंदे सीधे, वही आपका फर्स्ट रॉ ही रिपीट होगा। दो फंदे उल्टे, एक फंदे सीधे, आपका यही बनेगा। देखिए आपको इसी तरीके से ये रहा लास्ट वाला फंदा आप उल्टा बीनते थे, इसे भी उल्टा बना लेना। देखिए इस तरीके से बनाना है। आपका ये फोर्थ रॉ है। फोर्थ रॉ आपको पूरा प्लेन उल्टा बीन लेना है, जैसे आप सेकेंड रॉ बीने थे वैसे ही आपको फोर्थ रॉ भी बना लेना है। अगर आपको कुछ भी समझने में प्रॉब्लम हो रहा हो तो प्लीज़ कमेंट कीजिए और कमेंट करके पूछ सकते हैं, मैं आपको समझा दूंगी। चलिए आपका फोर्थ रो कंप्लीट हो गया। आप फिफ्थ रो ये अब आपका बनेगा। देखिए दो फंदे उल्टे। देखिए इस रो को आप ध्यान से देखिए। अब आप ध्यान से देखिए लास्ट वाला आपका ये जो चोटी है यहाँ पे आपको लास्ट वाले पे डालना है इस तरीके से। देखिए उनको पीछे करके लास्ट वाले चोटी के पास इस तरीके से आपको एक्स्ट्रा फंदे उठा लेना है। फिर अब आप इस चोटी को बीन लीजिए। फिर आप इस साइड से भी इस चोटी के पास एक्स्ट्रा फंदा उठा लीजिए। देखिए फिर आप उनको आगे कीजिए, फिर दो फंदे उल्टा, फिर ऊन पीछे कीजिए, फिर लास्ट वाले चोटी के पास आपको डालना है। देखिए इस तरीके से बना लेना है। लास्ट वाले चोटी के पास। देखिए इस तरीके से आपका बनेगा। ये लास्ट वाले चोटी के साइड से निकला है आपका, लास्ट वाले चोटी के पास आपका बना है। देखिए इस तरीके से आपको बीन लेना है, फिर ऊन को पीछे करना है दो फंदे उल्टे बीनने के बाद, फिर लास्ट वाले चोटी के पास डालना है। फिर इस तरीके से आपको एक्स्ट्रा फंदा निकालना है। फिर आपको ये फंदे चोटी वाला फंदा बीनना है। देखिए अच्छे से देखिए इस डिज़ाइन को। फिर आप, आप थ्री फंदे लास्ट में उल्टे बीनते थे, उसी तरीके से आपको बना लेना है। ये आपका फिफ्थ रो कंप्लीट हो गया। अब आपका सिक्स रो देखिए अब आपको इस फंदे को स्लिप करना है। फिर आप थ्री फंदे आपका कंप्लीट हुआ। ये देखिए आपका आगे से जो एक्स्ट्रा फंदा लिए थे और ये चोटी वाला तीन आपको जैसे दो आगे से एक्स्ट्रा ले रहे थे ना, उस तीनों को एक साथ माइनस करना है। देखिए इस तरीके से बना लेना है। फिर आप दो को उल्टा बीन लीजिए। फिर देखिए एक्स्ट्रा वाला दो फंदा और आपको चोटी वाला फंदा पीछे से तीनों को माइनस करके बना लेना है। दो फंदे उल्टे, फिर आपको तीन फंदे इस तरीके से आगे से डिज़ाइन वाला फंदा, तीन फंदा को माइनस करना है। देखिए आपका ये सिक्स रो कंप्लीट हो गया। देखिए इस तरीके से आप यहाँ पे आगे दो फंदे किए थे, वही फंदा आपका पीछे जाकर माइनस हुआ है। देखिए यही आपका सिक्स रो रिपीट होता जाएगा। अगर आपको ये डिज़ाइन अच्छा लगा हो तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए और कमेंट करके बतलाइए कि आपको ये डिज़ाइन कैसा लगा। और अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो ऐसे ही लेटेस्ट डिज़ाइन के लिए आप मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। लास्ट तक वीडियो देखने के लिए थैंक यू सो मच.